नमस्कार मित्रों, आप सभी का Narendra Vishwakarma यूट्यूब चैनल में मैं Narendra Vishwakarma हार्दिक स्वागत करता हूँ। यदि आपका वेरिफिकेशन varg 1, varg 2, varg 3 में नहीं हुआ है और यदि आप फीमेल कैंडिडेट्स हैं तब आप इस वीडियो को अवश्य देख लीजिए। इस डॉक्यूमेंट को, दस्तावेज को कंप्लीट करने के बाद ही आप वेरिफिकेशन पर जाइए। तो देखते हैं मैरिज सर्टिफिकेट या विवाह प्रमाण पत्र बनाने के लिए फार्म कौन सा लगता है और उसकी प्रोसेस क्या होती है और कौन-कौन से इसमें डॉक्यूमेंट्स लगनी है। तो यह जो फार्म है यह मैरिज सर्टिफिकेट के लिए आवश्यक फार्म है। यदि आप यह फार्म चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल Narendra vishwakarma को ज्वाइन कर लीजिए। उसको जो ज्वाइन करने के लिए सबसे पहले आप टेलीग्राम पर जाइए, Narendra Vishwakarma लिखकर सर्च करिए, हमारा चैनल आ जाएगा, उसे आप ज्वाइन कर लीजिए। इसके बाद यह फार्म आपको वहाँ पर प्राप्त हो जाएगा, तो इसे वहाँ से आप डाउनलोड कर, लोड कर लीजिए। तो देखते हैं मैरिज सर्टिफिकेट को कैसे भरते हैं। How fill marriage certificate. तो विवाह का पंजीयन है या मैरिज सर्टिफिकेट फार्म है। वर का नाम, यहाँ पर आपको लड़के का नाम हिंदी में लिखना है, यहाँ पर लड़के के पिता का नाम लिखना है, यह लड़के का निवास स्थान देना है। ग्राम, पोस्ट ऑफिस है, पुलिस स्टेशन क्या लगता है, इसकी जानकारी फिल करनी है। इसकी लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पर हमारे मिल जाएगी। अब देखते हैं वधू की जानकारी। तो वधू के बारे में आपको वधू का नाम, वधू के पिता का नाम, वधू का निवास अर्थात लड़की का नाम, लड़की के पिता का नाम, लड़की का निवास, ग्राम, इसके बाद है ग्राम, पोस्ट ऑफिस, पुलिस स्टेशन। जिला का नाम भरना है पन्ना, जो भी आपका जिला है वो भरना है। जैसे हमारा जिला है पन्ना तो हम पन्ना भरेंगे। आगे देखें वर का नाम अभी आपने हिंदी में भरा, अब यहाँ पर इंग्लिश में फिल करना है। वर के पिता का नाम, वर का एड्रेस अर्थात लड़का का नाम, लड़की के पिता का नाम, लड़का लड़के का निवास स्थान, मोहल्ला, पोस्ट ऑफिस है, पुलिस स्टेशन है, जिला। तो यह जानकारी अब लड़के को इंग्लिश में भरना है, वो भी कैपिटल अक्षर में भरना है। अब आती है वधू का नाम, वधू के नाम का अंग्रेजी में, वधू के पिता का नाम, वधू का एड्रेस, ग्राम कहाँ से है, पोस्ट ऑफिस है, पुलिस स्टेशन, ये अंग्रेजी में जानकारी भरना है। जिला, वर की जन्म तारीख है अर्थात आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, इसकी जानकारी आपको भरना है। और लड़के की विवाह के समय उम्र क्या थी, इसकी जानकारी फिल करना है।
वर की परिस्थिति, अर्थात वर की परिस्थिति का तात्पर्य है लड़का अविवाहित है, विधुर है, विच्छिन्न है, इसकी आपको जानकारी देनी है। वधू की जन्म तारीख है, अर्थात लड़की की डेट ऑफ बर्थ है, लड़की की जन्म की समय उम्र क्या है, वधू की परिस्थिति क्या है। विवाह की तारीख है, विवाह का स्थान क्या है, ग्राम, मोहल्ला, पोस्ट ऑफिस, पुलिस थाना, स्टेशन, अर्थात जहाँ पर आपकी शादी हुई है उसकी जानकारी यहाँ पर मांगी है। विवाह का प्रकार अर्थात हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, आर्य समाज, अन्य, तो जो भी आप जिस कास्ट से बिलोंग करते हो आपका धर्म जो है उसके नीचे आप लिख दीजिए। अन्य है यदि आप तो उसकी जानकारी दे दीजिए। विवाह संपादित कराने वाले का विवरण, यदि पंडित का विवरण चाहें तो पंडित का लिख सकते हैं, नाऊ का चाहें तो नाऊ का लिख सकते हैं। तो अधिकांशतः सभी लोग पंडित का विवरण देते हैं, तो आप यहाँ पर पंडित का नाम, पंडित कहाँ का है उसके पता और पंडित का मोबाइल नंबर देना है आपको। साक्षी आपको जो देना है, एक साक्षी आपको वधू पक्ष का देना है, एक वर पक्ष का देना है, अर्थात एक लड़की के पक्ष का देना है, एक लड़का के पक्ष का देना है। और जो फर्स्ट साक्षी है उसका मोबाइल नंबर यहाँ पर सेकंड साक्षी में देना है और उसका मोबाइल नंबर देना है। वर वधू की संयुक्त पासपोर्ट आकार की फोटो लगेगी। आप ये विशेष तौर पर याद रखें, यहाँ पर लड़की के साइन होना और उसके हस्ताक्षर होने हैं, यहाँ पर लड़का के साइन होना और उसके हस्ताक्षर होना है। जो व्यक्ति जिसने विवाह संपादित किया उसके दस्तखत होना है, यहाँ पर साक्षियों के हस्ताक्षर होने हैं। ये आवश्यक दस्तावेज हैं कि कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स लगनी है। तो आयु का प्रमाण इसके लिए जन्म प्रमाण पत्र, हाई हायर सेकेंडरी की अंक सूची, अन्य जैसे सरपंच का प्रमाण पत्र, राशन कार्ड, जॉब कार्ड आदि के आधार पर भी शपथ पत्र दस्तावेज जिसमें तिथि अंकित हो, अर्थात आप दसवीं, बारहवीं, BSc, Aadhaar card, ration card, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ से संबंधित जानकारी उसको आप लगा सकते हैं। विवाह का निमंत्रण कार्ड अर्थात जो आपके कार्ड छपी तो उनकी फोटो देनी है। वर और वधू के पासपोर्ट आकार की दो प्रति देना है। यदि विवाह किसी अधिनियम के अधीन रजिस्ट्रीकृत हो या पुजारी, काजी, चर्च का पादरी, आर्य समाज या किसी अन्य धार्मिक संस्था द्वारा संपादित किया गया हो तो विवाह प्रमाण पत्र सत्य प्रति संलग्न करें। वर वधू के हस्ताक्षर, बाएं हाथ के अंगूठे का निशान, विवाह संपादित करने वाले के हस्ताक्षर तथा साक्षी हस्ताक्षर सहित आवेदन पत्र अपलोड करें। तो यह जानकारी थी जो हमने आपको बताई कि आपको कैसे फिल बंद करना है। यदि आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर इसी तरह की जानकारी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार मित्रों, जय माता दी, राधे राधे, जय श्री राम।